स्वागत है आपका UPSC education in Hindi YouTube channel पे। तो आज हम बात करेंगे आईएएस में आए हुए क्वेश्चन और थ्योरी के बारे में बात करेंगे। आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और वीडियो को स्किप मत करें। अगर स्किप करेंगे तो आपके जो क्वेश्चन मैं कराऊंगा वो आपसे नहीं हो पाएंगे फिर, और बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराऊंगा आज, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे आज के। तो वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले चैनल को लाइक कर दें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल वाला आइकन जरूर प्रेस करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। आज हम बात करेंगे पर्यावरण के बारे में। तो पर्यावरण के बारे में बात करते हैं। पर्यावरण, पर्यावरण परि प्लस आवरण शब्द का शाब्दिक अर्थ है हमारे चारों ओर का घिरा, अर्थात हमारे चारों ओर का वातावरण जिसमें सभी जीव जीवित प्राणी रहते हैं, अन्योन्य क्रिया करते हैं। ठीक है। फिर पर्यावरण, पर्यावरण का अंग्रेजी शब्द एनवायरनमेंट है, जो फ्रेंच भाषा शब्द के फ्रेंच भाषा के शब्द इन्वायरनर से बना है, जिसका अर्थ है घेरना। अतः पर्यावरण के अंतर्गत किसी जीव के चारों ओर उपस्थित जैविक तथा अजैविक पदार्थों को सम्मिलित किया जाता है। फिर आगे हम बात करेंगे पारिस्थितिकी, Ecology. तो Ecology में आप जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं पक्षी है, पशु में हिरन है, मेढक है, सूर्य है, ये तालाब है, यहाँ पे मछलियाँ हैं, तितलियाँ हैं, कछुए हैं, फूल हैं। तो यही है हमारा Ecology. तो आगे हम बात करते हैं पारिस्थितिकी। Ecology शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग अर्नेस्ट हेकल ने अठारह सौ उनहत्तर में किया था। पारिस्थितिकी Ecology के अंतर्गत समस्त जीवों तथा भौतिक पर्यावरण के मध्य उनके अंतः संबंधों का अध्ययन किया जाता है। तो तो इससे रिलेटेड एक अब हम क्वेश्चन के बारे में देख लेते हैं। जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में ही कहा था कि मैं क्वेश्चन भी ज़रूर कराऊंगा। तो जो आईएएस में आ सकते हैं क्वेश्चन या जो आईएएस में आने की संभावना है, तो मैं उनसे रिलेटेड क्वेश्चन कराने की कोशिश करता हूँ। तो जैसे कि मैंने जो अभी टॉपिक पढ़ा है उसी से रिलेटेड मैं क्वेश्चन कराने जा रहा हूँ। तो देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अर्नेस्ट हेकल ने सन अठारह सौ उनहत्तर में पारिस्थितिकी शब्द का प्रतिपादन किया। दूसरा है कथन, पारिस्थितिकी जीवों के परस्पर तथा वातावरण के साथ उनके संबंधों का अध्ययन किया।
तो उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है तो हमको देखना है। ऑप्शन दिया हुआ है, ऑप्शन में है ए ऑप्शन में केवल एक, ऑप्शन बी में केवल दो, ऑप्शन सी में एक और दो दोनों, ऑप्शन डी में ना तो एक है और ना ही दो है। तो जैसे कि हमने बात किया था कि अर्नेस्ट हेकेल ने अठारह सौ उनहत्तर में पारिस्थितिकी तंत्र का शब्द का प्रतिपादन किया था, जैसे कि अभी हमने बात की है। और पारिस्थितिकी जीवों के परस, पारस्परिक तथा वातावरण के साथ उनके संबंधों का भी अध्ययन किया था। तो इस हिसाब से हमारे दोनों ऑप्शन ही सही है, ए भी सही है कथन और बी भी सही कथन है हमारा, एक और दो दोनों सही है। तो इस हिसाब से हमारा सी ऑप्शन करेक्ट है। ये देखिए सी ऑप्शन करेक्ट। चलिए हम आगे नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। पारिस्थितिकी, चलिए कोई इम्पोर्टेंट नहीं है उतना। नेक्स्ट, पारिस्थितिकी में अध्ययन में शामिल या वातावरण में ऊर्जा और पदार्थ के प्रवाह के अध्ययन से संबंधित है, या प्रकृति के अध्ययन तथा उनके क्रियाकलापों से संबंधित है, या पर्यावरण के जैविक और अजैविक घटकों के बीच विभिन्न पदार्थों के आदान प्रदान से भी संबंधित है। तो आगे नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। पारिस्थितिकी पर्यावरण अध्ययन का वह भाग जिसमें हम जीवों, पौधों और जंतुओं और उनके संबंधों या अन्य जीवित या गैर जीवित पर्यावरण की परस्पर निर्भरता एवं अंतः संबंध के बारे में अध्ययन करते हैं, वही हमारा पारिस्थितिकी है। आगे हम बात करते हैं पारिस्थितिकी को जीव विज्ञान की शाखा के रूप में परिभाषित किया गया है, जो जीवों को एक दूसरे के साथ संबंधों और उनके भौतिक परिवेशों की व्याख्या करता है। ये हो गया है। आगे की स्लाइड में हम देखते हैं पर्यावरण शब्द का वास्तविक अर्थ घर का अध्ययन है। पारिस्थितिकी की बहुआयामी विज्ञान है एवं विज्ञान की अन्य शाखाओं जैसे भूगोल, भूविज्ञान, मौसम विज्ञान, भूतत्व, भौतिक और रसायन विज्ञान के साथ इसका संबंध है। आगे हम बात करते हैं परितंत्र। परितंत्र एक प्राकृतिक इकाई है जिसमें किसी विशेष वातावरण के सभी जैविक घटक अर्थात पौधे, जानवर और अणुजीव आदि अपने अजैविक घटकों, निजी निर्जीव पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक क्रिया बनाते हैं, जिसमें वे अपने आवास, भोजन व अन्य जैविक क्रियाओं के लिए एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। तो यहाँ से भी एमसीक्यू आ सकते हैं।
ये भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से भी MCQ बनने की संभावना है। तो एक एक लाइन बहुत ही ध्यान से पढ़िए और सुनिए। मैं PDF link में डाल दूंगा, तो आप PDF में PDF आप डाउनलोड कर सकते हैं और प्रिंट करके आप वहाँ से तैयार भी कर सकते हैं। आगे हम बात करते हैं। देखिए क्वेश्चन, हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं तो क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। क्वेश्चन हमारा क्या है देख लीजिए, IAS 2015 में आया हुआ क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक परितंत्र शब्द का सबसे अच्छा उदाहरण है? ऑप्शन ए, एक दूसरे से अन्योन्य क्रिया करने वाले जीवों का एक समुदाय है। ऑप्शन बी, पृथ्वी का वह भाग जो सजीव जीवों द्वारा आवासित है। ऑप्शन सी, जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं। ऑप्शन डी, किसी भौगोलिक क्षेत्र के वनस्पति जात एवं प्राणी जात। तो जैसे कि अभी हमने चर्चा की थी, हमने इसी पे टॉपिक पे बात की थी, तो हमारा जो ऑप्शन है वो ऑप्शन है हमारा सी, जीवों का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वह रहते हैं। आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड। अब हम बात करेंगे पारिस्थितिकी की मौलिक संकल्पनाएं। तो हम इसमें बात करते हैं जीवों की प्रजातियां परिवर्तित पर्यावरण की दशाओं के साथ स्वतः सामंजस्य करने की स्थिति में विकसित होती हैं, किंतु पर्यावरण का अवकर्षण अनेक प्रजातियों के लुप्त होने का कारण बन जाता है। केवल पर्यावरण ही जीवों को प्रभावित नहीं करता, अपितु जीवों भी अपने विकास, वृद्धि, विस्तार से तथा परिवर्तित विज्ञान से पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। प्राकृतिक एवं सामाजिक विज्ञानों के मध्य एक सामंजस्य का स्वरूप तथा मानव की क्रियाओं का पर्यावरण द्वारा नियंत्रण एवं पर्यावरण पर उनका प्रभाव उनके अध्ययन का मूल है। यही कारण है कि किसी नीत नवीन शाखाओं और उपशाखाओं का विकास हो रहा है। तो अब हम हमने यहाँ तक जो बात कर ली है, अब हम नेक्स्ट पार्ट में मिलेंगे, वहाँ पे हम बात करेंगे पार्ट टू। ये हमारा पार्ट वन हो गया, अब हम पार्ट टू में मिलेंगे। ठीक है, तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल वाला आइकन जरूर प्रेस करिए और इसको शेयर भी कर दीजिए, जिससे अधिक से अधिक लोगों को जानकारी प्राप्त।